एक श्रृंगार का छंद है। हमारे सभी श्रृंगार के कवियों ने जिन्होंने गीत लिखे हैं, श्रृंगार रस लिखा है, उन्होंने प्रेमिका की उपमा, महिलाओं की उपमा प्राकृतिक वस्तुओं से दी है। जैसे मुख की उपमा सब कवियों ने चाँद से दी, चंद्रमुखी, चाहे उसका मुख भैंस जैसा रहा हो, लेकिन हमारे उन कवियों को उनमें चांदी नज़र आता रहा। आँखों की उपमा हिरण की आँखों से, मृगनैनी, मृगलोचनी, बालों की उपमा से, बालों की उपमा सांपों से, नागिन सी चोटी सांप से काले होने के कारण। तो एक पुराने विचारों का पति है, अपनी पत्नी को समझा रहा है कि तुम फैशन में मत रहा करो, मुझे अच्छा नहीं लगता है। वो इस ढंग से कहता है कि उसकी बात समझ में भी आ जाए, बुरा भी ना माने, उपमाओं को आप ध्यान में रखेंगे, आपको आनंद आएगा। हेयर कटिंग करवाओ मत प्राण प्यारी, कहीं काले नाग नाई को ना फाण मार दे। हिरण से नयनों को ज़्यादा ना नचाया करो, कोई छैला सिंह हिरणों को ना पछाड़ दे, कोई छैला सिंह हिरणों को ना पछाड़ दे। नंगा सिर लिए ऐसे खुले में ना घूमा करो, मांग है सीमांत शत्रु झंडा ही ना गाड़ दे। चंद्रमुखी मुझे डर है कि तेरे मुख पर अमेरिका अंतरिक्ष यान न उतार दे, अमेरिका अंतरिक्ष यान न उतार दे। ऐसी सुंदरी जिसका सोने जैसा रंग है, कंचन वर्णी सुंदरी, उसको देखकर तरह तरह के लोग क्या कल्पना कर रहे हैं। देखें आप, ये ध्यान रखें कि उसका रंग सोने जैसा है, उसको देखकर विभिन्न श्रेणी के लोग क्या कल्पना कर रहे हैं। वो कंचन सी गोरी घूमने को मार्केट गई, उसे देख खुद मार्केट घूम रही है। कंचन सी गोरी घूमने को मार्केट गई, उसे देख खुद मार्केट घूम रही है। कवियों ने कहा स्वर्णी में उषा सुंदरी है, किरणों का पहन किरीट घूम रही है। स्वर्णकार बोले लो सुमेरु तो पिघल गया, उछट उसी की कोई छींट घूम रही है। तस्कर लगा के घात आपस में बात करे, साठ किलो सोने की ये ईंट घूम रही है, साठ किलो सोने की ये ईंट घूम रही है।